नमस्कार, जय हिंद। मेरा नाम है तनवीर और आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel talk with Tanveer में। इस वीडियो में मैं आपको पहले एक बात बता दूं, जैसे हम लोग मोबाइल ऑपरेट करते रहते हैं तो कोई मांगता है तो थोड़ा सा एक बार देने में डर लगता है, हिचकिचाते हैं कि हमारे मोबाइल की पर्सनल चीज़ें ना देख ले या देखने के बाद कुछ डेटा ले सकता है। लेकिन अगर यही बात आपके computer या लैपटॉप पे कोई आपसे computer या लैपटॉप मांगे और आप दे देते हैं, लेकिन आप ये सोचते हैं कि अगर मैं इसको देता हूँ तो ये हमारे सिस्टम में से, लैपटॉप में से कुछ डेटा को कॉपी कर सकता है। लेकिन आज मैं ऐसे ही एक ट्रिक की बात करने जा रहा हूँ जिसके माध्यम से हम ये बताएंगे कि आपको क्या आप एकदम आसानी से निश्चिंत आप किसी को भी अपना computer या लैपटॉप दे सकते हैं और वो आपके सिस्टम में से कोई भी चीज़ को यूज नहीं कर सकता है। मतलब ये कि आप उसको देख सकता है लेकिन उसको पेन ड्राइव वगैरह से या USB के माध्यम से कॉपी नहीं कर सकता है। दोस्तों, हम बात कर रहे हैं group policy की। group policy क्या होती है हम उसी के बारे में जानेंगे। ऐसी सेटिंग्स होती है जो कि computer हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर को मैनेज करती है। डिस्क हो, ड्राइव हो, DVD writer हो, पेन ड्राइव हो, USB हो, जिस भी चीज़ को कोई भी, या अगर हम सॉफ्टवेयर को यूज कर रहे हैं कितनी देर के लिए यूज करना है, या अगर हम चाहें तो जैसे हमारे computer में कितने कई यूजर हैं, हमारे लैपटॉप में कई यूजर हैं और कोई मांगता है तो हम उसको रिस्ट्रिक्शंस लगा के दे सकते हैं कि उतने देर तक ही उस लैपटॉप को कोई दूसरा यूजर यूज कर सकता है। दोस्तों, हम इस वीडियो में सीखेंगे कि कैसे आप अपने computer सिस्टम में group policy के ग्रुप USB port को रिस्ट्रिक्ट कर देंगे ताकि कोई भी हमारे सिस्टम में USB pen drive को ना लगा सके और कोई भी डेटा को कॉपी नहीं कर सके। तो चलिए चलते हैं अपने लैपटॉप की स्क्रीन पर और देखते हैं कि कैसे हम USB को रिस्ट्रिक्ट करते हैं।
दोस्तों जैसा आप देख रहे हैं यहाँ पे हमारा रिमूवेबल स्टोरेज डिवाइस दिख रहा है और यहाँ पे हम ओपन कर रहे हैं तो ओपन भी हो जा रहा है। लेकिन जैसा हमने बताया कि group policy के माध्यम से हम इसको ब्लॉक कर देंगे तो कोई भी रिमूवेबल स्टोरेज हमारा काम नहीं करेगा। इसके लिए हम रन पे चलेंगे और रन पे जाने के बाद हम टाइप करेंगे gpedit.msc। Type करने के बाद अब आपको यहाँ पे दो चीज़ें दिख रहा होगा, computer कॉन्फ़िगरेशन और यूजर कॉन्फ़िगरेशन। आप computer कॉन्फ़िगरेशन पे क्लिक करिए, फिर उसके बाद एडमिनिस्ट्रेटिव टेम्पलेट पे जाने के बाद यहाँ पे सिस्टम का ऑप्शन दे रहा है, इस पर डबल क्लिक करिए और आप यहाँ स्टैंडर्ड कर देंगे थोड़ा साइड में हो जाएगा। अब आपको जाना है यहाँ पर रिमूवेबल स्टोरेज डिवाइस पे, इस पर डबल क्लिक करिए और यहाँ पर आपको दे रहा है all removable storage classes deny all access. आप यहाँ पे जिस प्रकार का कंडीशन चाहते हैं, डिनाई रीड एक्सेस, मैं इस क्लिक करता हूँ, डबल क्लिक करेंगे और यहाँ पे जाने के बाद इनेबल करके ओके कर देना है। दिखा देता हूँ, ओके कर दिया हमने और इसको भी थोड़ा देर के लिए मैं मिनिमाइज कर देता हूँ। अब आप एक चीज़ देखिए, computer को ओपन करेंगे, ये देखिए हमारा यहाँ पे रिमूवल लगा तो है लेकिन काम नहीं कर रहा है और यहाँ पे लिख क्या रहा है कि F is not accessible, access is denied. फिर से हम उसको चलते हैं और एक्टिवेट कर देते हैं, जो हम उसको इनेबल और डिसेबल कर देते हैं। फिर से वही सेटिंग को यूज करेंगे और यहाँ पर हम चल के not configure कर देते हैं या डिसेबल कर देते हैं। आप चाहे जो चाहो एक यूज कर सकते हो, ठीक है। फिर से हम इसको देखिए अपने आप खुलकर आ गया, हमारा रिमूवेबल स्टोरेज काम कर रहा है।